बिहार में लोकसभा चुनाव की गर्मी कैसे नेताओं के सर पर चढ़ के बोल रही है, इस चीज को अगर आपको समझना है तो नेताओं के विरोध और नेताओं के बयानों पर गौर कर सकते हैं। लेकिन कभी-कभी ये विरोध और कभी-कभी ये बयान इतने अमर्यादित हो जाते हैं कि खुले मंच से ऐसा बोलना किसी के लिए भी हितकारी नहीं होता है। वीआईपी के नेता मुकेश सहनी अमित शाह का विरोध करते हुए एक ऐसा शब्द बोल गए, एक ऐसा वाक्य बोल गए जो शायद उनको नहीं बोलना चाहिए था। और राजनीति में विरोध करने का हक सबको है, लेकिन उसकी मर्यादा बनी रहनी चाहिए। ये बात भी मुकेश सहनी को ध्यान रखना चाहिए था। मुकेश सहनी मीडिया से बातचीत कर रहे थे और बता रहे थे कि कल जब अमित शाह झंझारपुर लोकसभा क्षेत्र में आए थे जनसभा के लिए, तो वो बोल रहे थे कि 10 सालों से मंडल कमीशन के रिपोर्ट को लागू नहीं करने दिया गया। और फिर मुकेश सहनी ये कहते हैं कि जब 10 साल से पावर में आप हैं, जब आपकी सरकार 10 साल से है, तो आपने मंडल कमीशन के रिपोर्ट को लागू क्यों नहीं किया? 10 साल से क्या कर रहे थे आप? ताली बजा रहे थे। जब आपकी सरकार थी तो मंडल कमीशन के रिपोर्ट को लागू कर देना चाहिए था। उसके बाद अगले वाक्य में वो एक ऐसा शब्द बोल देते हैं जो हम आपको अगर बोलेंगे तो शायद अपने कानों पर आप हाथ रख लेंगे और उस शब्द को सुनना नहीं चाहेंगे। बोलते हैं वो कि आप 10 सालों से हिजरा बन के ताली बजा रहे थे क्या? उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी आड़े हाथ लिया। उन्होंने कहा कि पीएम इतना झूठ बोलते हैं, इतना झूठ बोलते हैं सिर्फ चुनाव जीतने के लिए कि हमको शर्म आता है। पीएम को चुनाव जीतने के लिए इतना झूठ नहीं बोलना चाहिए। जब इतना आदर्श वाक्य का यूज मुकेश सहनी करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए कि प्रधानमंत्री को चुनाव जीतने के लिए इतना झूठ नहीं बोलना चाहिए, तब मुकेश सहनी को यह ध्यान आना चाहिए था कि वो भी चुनाव प्रचार के लिए या किसी का विरोध करने के लिए उनको भी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था। क्या जो लोग वो काम करते हैं वो इज्जत के हकदार नहीं है? और क्या किसी व्यक्ति का विरोध इस तरीके से करना आवश्यक है कि हम उसके विरोध में प्रयोग किए जाने वाले शब्दों का मर्यादा को ही भूल जाएं? क्या किसी व्यक्ति के जीवन से, क्या किसी व्यक्ति के सम्मान से ज्यादा बड़ा राजनीति है? और क्या हम विरोध करने का अलग तरीका नहीं ढूंढ सकते हैं? मुकेश सहनी लगातार हमलावर रहते हैं भारतीय जनता पार्टी पर और एनडीए के नेताओं पर। तेजस्वी प्रसाद यादव के साथ घूमते हैं और जब उनका वीडियो वायरल होता है मछली खाने का, तो वो कहते हैं कि हम बिहार में मछली खा रहे थे और कांटा जो है दिल्ली के लोगों को चुभा। ये विरोध करने का एक तरीका बेहद अच्छा माना जा सकता है, लेकिन फिर वही अमी-, मुकेश सहनी अमित शाह के लिए जब इस शब्द का प्रयोग करते हैं तब शायद वो ये भूल गए थे कि हम एक ऐसे नेता के बारे में बोल रहे हैं जो एक पद पर है और एक अच्छे पद पे विराजमान है, केंद्रीय मंत्री है, और शायद इस कारण से भी हमको व्यक्तिगत हमला से बचना चाहिए था, व्यक्तिगत टिप्पणी उन पर कुछ नहीं करनी चाहिए थी और ओछी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए थी। अमित शाह को घेरने के और दस तरीके हो सकते थे। आए दिन आप तेजस्वी यादव के साथ घूम रहे हैं और आप उनसे सीख नहीं रहे हैं कि तेजस्वी यादव कैसे विरोध कर रहे हैं। क्या तेजस्वी यादव अपना मर्यादा भूल रहे हैं? हमको लगता है कि बिहार में भी सबसे अच्छा कोई विरोध कर रहा है तो वो तेजस्वी प्रसाद यादव कर रहे हैं, और जब आप तेजस्वी प्रसाद यादव के साथ घूम रहे हैं तो शायद आपको तेजस्वी प्रसाद यादव से विरोध का वो गुण सीख लेना चाहिए कि कैसे वो लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमलावर रह रहे हैं, अमित शाह पर हमलावर रह रहे हैं, नीतीश कुमार पर हमलावर रह रहे हैं, लेकिन अपने शब्दों की मर्यादा का ध्यान रख रहे हैं। वो अमित शाह को सत्तू पीने का सलाह देते हैं, वो बोलते हैं कि आप बिहार में आइएगा तो सत्तू पीजिएगा, इससे दिमाग और शरीर ठंडा रहेगा और उसके बाद बिहार में आपको बिहार के बारे में अच्छी जानकारी मिल सकती है। तो ये क्या इस तरीके से विरोध नहीं किया जा सकता था? क्या मुकेश सहनी के द्वारा इन्हीं शब्दों का इस्तेमाल किया जाना चाहिए था? इस चीज को लेकर के आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है और राजनीति के इस विरोध के बारे में आपका क्या ख्याल है? कमेंट के माध्यम से अपना विचार हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।